तो दोस्तों MRFA मतलब multi-role fighter aircraft के टेंडर को लेके हाल ही में कई तरीके के बड़े बड़े खबर आया। और दोस्तों, ये MRFA मतलब multi-role fighter aircraft का टेंडर असल में Indian Air Force के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर है। और दोस्तों, हाल फ़िलहाल में इसे लेके जो खबर आया है, उसके बाद अब बताया जा रहा है कि इस टेंडर में सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर अगर कोई है तो वो है भारत के टाटा ग्रुप या फिर कहे तो टाटा एडवांस सिस्टम, जो कि अब Indian Air Force के C-295 transport एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के बाद शायद Indian Air Force के लिए फाइटर एयरक्राफ्टों का भी निर्माण का काम को अंजाम दे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि क्या टाटा ग्रुप की तरफ़ से Indian Air Force के लिए 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के तहत एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जाएगा और अगर टाटा ग्रुप के द्वारा एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जा रहा है तो कौन से एयरक्राफ्ट का संभावना सबसे अधिक है। इवन दोस्तों, वीडियो में मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि MRFA टेंडर को लेके अब टाटा ग्रुप का चर्चा इतना अधिक क्यों है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, MRFA मतलब multi-role fighter aircraft के टेंडर को ऑलरेडी Indian Air Force की तरफ़ से जारी किया गया है। इस टेंडर के अंतर्गत Indian Air Force 114 multi-role fighter एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदना चाहता है और हाल फ़िलहाल में इस टेंडर को लेकर कई तरीके के ऐसे रिपोर्ट आया है जिसके बाद दावा किया जा रहा है कि एयरफोर्स की तरफ़ से अब तेज रफ्तार में इस टेंडर के ऊपर काम किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल किया जा सके। रिपोर्ट में बताया यह भी जा रहा है कि अब ये MRFA project strategic partnership mode में नहीं बल्कि buy global make in India initiative के अंतर्गत आगे बढ़ाया जा सकता है। और यही कारण है कि इस प्रोजेक्ट में अब टाटा ग्रुप का नाम भी खुल के आगे आ रहा है और साथ ही साथ ये भी दावा किया जा रहा है कि शायद टाटा कंपनी ही भारत के लिए इन एयरक्राफ्टों का निर्माण करे। दोस्तों, buy global make in India initiative असल में उस इनिशिएटिव को कहा जाता है जिसके अंतर्गत C-295 एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के लिए खरीदा जा रहा है। और दोस्तों, C-295 एयरक्राफ्टों को भारत में एयरबस कंपनी के मदद से टाटा एडवांस सिस्टम के तरफ़ से ही निर्माण किया जाएगा। और दोस्तों, इसी कारण से ही अब MRFA प्रोजेक्ट में टाटा एडवांस सिस्टम का नाम को जोड़ा जा रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि Indian Air Force अब जल्द से जल्द इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है ताकि Indian Air Force के जो डिप्लीटिंग स्ट्रेंथ है, मतलब गिरता हुआ स्ट्रेंथ, उसे रोका जा सके और साथ ही साथ two-front वॉर का जो खतरा है उससे निपटने के लिए अपने बेड़े को मज़बूत किया जा सके। यहाँ पे two-front वॉर मतलब China और Pakistan दोनों देशों का खतरा। आप सबको पता ही होगा कि इंडिपेंडेंट के बाद से ही Pakistan भारत के लिए जैसा खतरा है तो वैसे ही खतरा 1962 से China भी है। और हाल फ़िलहाल में लद्दाख में जो घटना घटा उसके बाद से ये खतरा और काफ़ी गुना बढ़ चुका है, क्योंकि अब China और Pakistan एक ही तरीके के मंसूबे के साथ एकत्रित होकर भारत के खिलाफ आगे बढ़ रहा है। और इन्हीं कारणों की वजह से 114 फाइटर एयरक्राफ्ट को जल्द से जल्द बेड़े में शामिल करना आवश्यक है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि 114 multi-role fighter aircraft मतलब MRFA प्रोजेक्ट को पहले Strategic Partnership framework के अंतर्गत आगे बढ़ाया जाना था, जो कि एक ऐसा framework है जिसके तहत Indian company के तरफ़ से विदेशी कंपनियों के साथ कोलैबोरेट करते हुए इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म को भारत में मैन्युफैक्चर करना है। पर इस तरीके के इनिशिएटिव पहले दो बार फेल हो चुका है। Navy के द्वारा दो बार ऐसे इनिशिएटिव को अलग अलग प्रोजेक्ट के लिए आगे बढ़ाया गया, लेकिन दोनों बार ही फेलियर का सामना करना पड़ा।
जिनमें एक तो Naval Utility Helicopter था, जो कि फ़िलहाल डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से जारी किया गया नेगेटिव लिस्ट में शामिल हो चुका है मतलब इसे और विदेश से नहीं खरीदा जाएगा। जबकि दूसरा प्रोजेक्ट 75 आई सबमरीन का प्रोजेक्ट है, और इसमें भी कई तरीके के बाधाएँ आ रहा है। और दोस्तों, खबर ये भी है कि फ़िलहाल प्रोजेक्ट 75 आई के टेंडर में केवल मात्र एक ही भागीदार है, जिसके वजह से इस टेंडर को आगे बढ़ाना मुश्किल है, क्योंकि टेंडर के लिए कम से कम दो पार्टिसिपेट चाहिए। दोस्तों, Naval Utility Helicopter को लेकर बताया जा रहा है कि अब इंडियन Navy विदेशी प्लेटफॉर्म को नहीं खरीदेगा, बल्कि एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के वेरिएंटों को ही Naval Utility Helicopter के रूप में अपने बेड़े में शामिल करेगा। मतलब दोनों ही Strategic Partnership मॉडल फेल होने के बाद अब Indian Air Force की तरफ़ से buy global make in India initiative को आगे बढ़ाया जा रहा है ताकि फेलियर का संभावनाएँ ना हो और डील फिर से डिले ना हो। पर दोस्तों, बड़ा सवाल यह है कि अगर buy global make in India initiative को आगे बढ़ाया जाएगा तो इसमें टाटा कंपनी का ही चर्चा सबसे अधिक क्यों है? और दोस्तों, इसका सिंपल कारण है, पहले इस तरीके के इनिशिएटिव के तहत टाटा कंपनी के द्वारा ज्वाइंट वेंचर में काम को आगे बढ़ाया जा चुका है, जिनमें C-295W aircraft शामिल है। इवन दोस्तों, एक सवाल तो ये भी है कि अगर टाटा कंपनी को एयरक्राफ्टों को डेवलप करने का ज़िम्मेदारी दिया जाता है तो कौन सा एयरक्राफ्ट Indian Air Force के बेड़े में शामिल होगा? दोस्तों, टाटा कंपनी के साथ अगर किसी एक कंपनी के इस टेंडर के अंतर्गत टाई अप है तो वो है लॉकहीड मार्टिन। असल में लॉकहीड मार्टिन टाटा कंपनी के मदद से भारत में एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को बनाना चाहता है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो MRFA project है, इसके अंतर्गत टोटल अब तक आठ एयरक्राफ्टों का पेशकश भारत को किया जा चुका है, जिनमें अमेरिकी कंपनी के द्वारा ही निर्माण किया हुआ तीन एयरक्राफ्ट है, जिनमें बोइंग कंपनी के दो एयरक्राफ्ट मतलब एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट और बोइंग एफ फिफ्टीन ई एक्स शामिल है, जबकि दूसरे तरफ़ लॉकहीड मार्टिन के एफ़ ट्वेंटी वन भी शामिल है, जबकि इसके बाद रशिया के तरफ़ से करीबन दो एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है, जिनमें सुखोई ब्यूरो की तरफ़ से निर्माण किया हुआ भारी वज़न के सुखोई एस थर्टी फाइव और मिकोयान कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ मध्यम वज़न के मिकोयान मिग थर्टी फाइव शामिल है। स्वीडन की तरफ़ से अपने साब ग्रुप के द्वारा निर्माण किया हुआ ग्राइपिन और यूरोपियन मल्टीनेशनल कंपनीज़ के द्वारा निर्माण किया हुआ यूरोफाइटर टाइफून का भी पेशकश इस टेंडर के तहत किया गया है, जबकि इस टेंडर में सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है फ्रांस के डेसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्ट। दोस्तों, भारत को ऑफ़र किया गया सभी एयरक्राफ्टों में अगर टाटा कंपनी के साथ किसी को जोड़ा जा रहा है तो वो है एफ़ ट्वेंटी वन। दोस्तों, असल में लॉकहीड मार्टिन भारत को कई बार एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया है और कई तरीके के ऑफरों में ऑप्शन भी रखा है। जैसे कि लॉकहीड मार्टिन का कहना है कि एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को केवल मात्र भारत के लिए ही निर्माण किया जाएगा और भारत अगर आपत्ति करता है तो किसी अन्य देश को ये बेचा भी नहीं जाएगा। लॉकहीड मार्टिन का यह भी कहना है कि एफ़ ट्वेंटी वन संपूर्ण एक नया जनरेशन का एयरक्राफ्ट है जिसे एफ़ सिक्सटीन के साथ नहीं जोड़ा जाना चाहिए। जबकि इसके अलावा लॉकहीड मार्टिन का यह भी दावा है कि एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों के खरीदारी के साथ भारत लॉकहीड मार्टिन के एक बहुत ही बड़ा और ग्लोबल मल्टी बिलियन डॉलर के सप्लाई चेन के साथ भी जुड़ सकेगा। और इसके लिए लॉकहीड मार्टिन कंपनी के द्वारा भारत में टाटा एडवांस सिस्टम को चुना गया था और लॉकहीड मार्टिन का यह भी कहना है कि अगर उसके एयरक्राफ्ट को Indian Air Force के द्वारा चुना जाता है तो उससे टाटा एडवांस कंपनी के मदद से ही भारत में निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, दिसंबर 2021 में लॉकहीड मार्टिन और टाटा एडवांस सिस्टम के बीच में एक ज्वाइंट वेंचर भी हुआ है, जिसके अंतर्गत टाटा कंपनी के द्वारा लॉकहीड मार्टिन एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों के विंग्स को भारत के साइट में निर्माण किया जाएगा। दोस्तों लॉकहीड मार्टिन के रिपोर्ट के मुताबिक प्रोटोटाइप के एक विंग को सक्सेसफुली डेवलप करने के साथ साथ ये साबित होता है कि टाटा कंपनी जो है वो फ्यूचर में एरोस्पेस इक्विपमेंटों को को प्रोड्यूस कर सकता है। हालाँकि भारत में टाटा कंपनी ही एक ऐसा कंपनी नहीं है जो इस प्रोजेक्ट के लिए किसी विदेशी कंपनियों के साथ ज्वाइंट वेंचर को आगे बढ़ा रहा है। पर दोस्तों, कई सारे मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि लॉकहीड मार्टिन फ़िलहाल इस टेंडर में इसीलिए आगे है क्योंकि वो भारत में एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने के लिए टाटा एडवांस सिस्टम या फिर कहे तो टाटा ग्रुप जैसे कंपनियों को चुना है, जिसके पास कैपेबिलिटी और एक्सपीरियंस बाकी किसी भी अन्य ऑर्गेनाइजेशनों के मुकाबले में अधिक है, क्योंकि ऑलरेडी टाटा कंपनी भारत के एक बहुत ही बड़े कंपनी में शामिल होता है और साथ ही साथ एरोस्पेस रिलेटेड काम को भी टाटा कंपनी के द्वारा अंजाम दिया जा रहा है। दोस्तों इवन आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि टाटा भारत का एक ऐसा ग्रुप है जो अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन और बोइंग दोनों के लिए ही काम कर रहा है और दोनों के ही एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों के कई सारे पार्ट्स और फ्यूसलाज का निर्माण करता है। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो अमेरिकी कंपनी बोइंग के द्वारा भारत में एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और महिंद्रा जैसे कंपनियों के साथ गठबंधन किया गया है। तो फिलहाल लॉकहीड मार्टिन कंपनी के तरफ़ से टाटा एडवांस सिस्टम के साथ मिल के भारत के लिए जो एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को निर्माण करने का पेशकश किया जा रहा है, उन एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये काफ़ी हद तक design wise F sixteen block seventy के साथ मिलता है। पर लॉकहीड मार्टिन का कहना है कि इसे इन्हीं कारणों की वजह से एफ़ सिक्सटीन के साथ कंपेयर नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ये एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफ़ी अधिक एडवांस और काफ़ी अधिक बेहतर है। लॉकहीड मार्टिन कंपनी का कहना है कि एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के लिए एफ़ सिक्सटीन के सप्लाई चेन के जगह में एफ़ ट्वेंटी टू और एफ़ थर्टी फाइव के सप्लाई चेन का इस्तेमाल किया गया है। मतलब इसमें एफ़ ट्वेंटी टू और एफ़ थर्टी फाइव के कॉम्पोनेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा, जिनमें इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंटों से शुरू करके रेडार और हथियारों के पैकेज तक शामिल है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अब तक के रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों में एफ़ सिक्सटीन के मुकाबले में अधिक ताकतवर एयरफ्रेम, हथियार के कैपेबिलिटी, इंजन मैट्रिक्स और इंजन के ऑप्शन है। अमेरिकी कंपनी का यह भी कहना है कि इन एयरक्राफ्टों में कई तरीके के ऐसे पार्ट्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा है जो बेसिकली एफ़ ट्वेंटी टू और एफ़ थर्टी फाइव जैसे स्टेल्थ एयरक्राफ्टों में ही इस्तेमाल होता था। जबकि कंपनी का यह भी दावा है कि इन एयरक्राफ्टों को कस्टमर के आवश्यकताओं को देखते हुए संपूर्ण रूप से बदला भी जाएगा मतलब एयरक्राफ्टों को इस तरीके से निर्माण किया जाएगा कि India के हर तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समर्थ हो और India के एनवायरमेंट में भी इस्तेमाल होने के लिए समर्थ हो। जबकि वहीं पे दूसरी तरफ़ क्रिटिक्स का यह भी कहना है कि एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्ट कुछ और नहीं बल्कि एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के सबसे अपग्रेडेड वर्जन होगा। पर वहीं पे अगर टाटा एडवांस सिस्टम और लॉकहीड मार्टिन को Indian Air Force के टेंडर को जीतना है तो उनके सामने सबसे बड़ा चुनौती है फ्रांस के डेसॉल एविएशन के राफेल एयरक्राफ्ट, जो ऑलरेडी एक बार लॉकहीड मार्टिन को हरा के Indian Air Force के टेंडर को जीत चुका था। पर दोस्तों, उस टेंडर के अंतर्गत डील को आगे नहीं बढ़ाया गया और Indian Air Force के लिए छत्तीस राफेल ही खरीदा गया है। पर दोस्तों, ये छत्तीस राफेल के डील भी एक तरीके से डैसॉल्ट एविएशन को इस टेंडर को जीतने में मदद कर सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।